हेलो गाइस, मैं t.k sinha MTS GD और NTPC के इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस को लेकर, गेस क्वेश्चंस को लेकर आया हूं। और मैं चाहूंगा कि मेरे साथ-साथ आप भी पेन और कॉपी लेकर तैयार हो जाएं और सॉल्व करेंगे। इसके बाद से मैं, को, अ, मेरा प्रयास रहेगा कि आप मेरे साथ लाइव क्लास में जुड़े रहें, क्वेश्चन सॉल्व करें, कमेंट्स करें। आज भी जल्द से जल्द क्वेश्चन का आंसर देने की कोशिश करेंगे। तो NTPC, MTS और GD चैप्टर का नाम है नंबर सिस्टम गेस क्वेश्चंस, ठीक है। और हम लोग पहले चलते हैं, सबसे पहला क्वेश्चन ये, और इस क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट और सेकेंडों में जवाब देने वाला क्वेश्चन कि पढ़ो और जवाब दे दो। कैसे? एक संख्या को 899 से विभाजित करने पर शेषफल 63 प्राप्त होता है, उसी संख्या को 29 से भाग देने पर क्या आएगा? बहुत बड़े में नहीं बनाएंगे हम, संख्या नहीं निकालेंगे। कह रहा है क्वेश्चन उसी संख्या को, लेकिन संख्या नहीं निकालेंगे। संख्या निकालेंगे तो बहुत लेंदी होगा और इतने ही में पूरा समय आपका समाप्त हो जाएगा। तो कैसे बनाए, आपको क्या करना है, इस टाइप का क्वेश्चन रहे कि संख्या को 899 से भाग देने पर शेषफल 63 है और उसी संख्या को, तो उसी संख्या आपको नहीं है तो आप 29 से रिमाइंडर को ही भाग दे दो। 29 दूना अंठावन, संख्या नहीं है तो आप रिमाइंडर को भाग दे दो, आंसर 5। देखने के साथ हुआ ना सेकेंडों में जवाब। तो अगले क्वेश्चन की ओर बढ़े। इसमें तो शायद किसी को डाउट नहीं होगा क्या कि जब भी इस टाइप का रहेगा, पहला शेषफल दिया हुआ है और दूसरे भाजक से, यानी पहला आर वन को आप दूसरे भाजक डी टू से भाग दे देना और are to मिल जाएगा। बस सिंपल सा CONCEPT. आगे देखें एक और क्वेश्चन कि तीन लगातार विषम प्राकृतिक, विषम संख्या क्या होता है, 1 3 5 7, जो संख्या 2 से नहीं कटे, ठीक है। और उसमें क्या करा, लगातार संख्या होनी चाहिए, उनका योग जिनमें से प्रत्येक 3 से कटने वाला है, योग 63 है। एक चीज बता दें, जब कभी भी हम लोगों को संख्याओं का योग दिया है और लगातार संख्याओं का योग है, तो वैसे केस में आप चाहो तो मिडिल टर्म आसानी से निकाल लो, देखने के साथ बना दो। तो इसमें, अ, मिडिल टर्म कैसे निकलेगा, तो मिडिल टर्म बराबर क्या होगा, तो संख्याओं का योग और बटा संख्याओं की संख्या, बस केवल इतना ध्यान में रखेंगे। योग कितना है? तिरसठ, और ये तीन भाग दिया इक्कीस। और सबसे बड़ी बात, तीन ही संख्या है, लो तीन, एक दो तीन, आपको मिडिल टर्म मिल चुका है। मिडिल टर्म क्या है? 21, तो बीच में 21 लिख दो। अगर औसत पूछा तो 21, मिडिल टर्म पूछा तो 21। हम लोग देखो क्वेश्चन उठाएंगे, लेकिन उस पर बेस्ड कई जो टाइप्स आ सकता है उन सारे पर विचार भी करते चलेंगे, ठीक है। हो सकता है किसी क्वेश्चन में कुछ टेल लगा के कुछ और पूछ दे, लेकिन क्वेश्चन यही रहेगा। जो बताएंगे उन क्वेश्चंस को अच्छे से प्रैक्टिस करो, क्योंकि एग्जाम में तो वही आने जा रहा है। और जॉब लेना बहुत आसान है, बहुत आसान है। इधर बिहार पुलिस की भी वैकेंसी है, इधर आपका जीडी है, एमटीएस है, उसके बाद आपका एन, ये NTPC है। कितना आखिर एक जॉब चाहिए, लगे रहो ना मेरे साथ, जॉब तो मिलेगा ही। तो 21 मिडिल टर्म। अब देखो लगातार है और तीन से कटना है, तो 21 के पहले तीन से कटने वाला नंबर कैसे निकालेंगे? तो 21 से तीन घटा दो, तो 21 से तीन घटाएंगे तो क्या आएगा? 18 आएगा, तो लिख देते हैं 18। लेकिन 18 जो है ये सम संख्या है, और क्वेश्चन ये क्या कह रहा था? विषम संख्या होनी चाहिए, ऑड नंबर होना चाहिए, तो 18 नहीं होगा, तो फिर 18 से तीन पहले 15। जी हाँ, सबसे छोटी संख्या 15। आगे बढ़े, 21 से 3 आगे बढ़ाओ तो 24, लेकिन क्या ये होगा? ये भी नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? सम संख्या है। अगर ये कंडीशन नहीं लगाता कि विषम प्राकृत, तब ये हो सकता था। तो अब 24 के बाद जो विषम संख्या 3 आगे बढ़ो 27 मिल गया, ये विषम संख्या है। क्वेश्चन कह रहा था सबसे बड़ी संख्या बताओ, आंसर 27 है ना, बहुत इजी। एकदम देखने के साथ मिडिल टर्म निकाला 21, तीन पहले किया 18, और तीन पहले जाओ क्योंकि 18 सम संख्या है तो 15, ऐसे इधर आया तीन 24, और तीन आगे जाओ 27। तो इस ढंग से हम लोग, ये था आपका मिडिल टर्म, एमटी, एमटी मतलब मिडिल टर्म, है ना मजेदार। कोई दिक्कत अगर हो तो कमेंट में जरूर करना, समझ में आ रहा है तो भी करो, और लाइक करने में क्या जाता है, लाइक तो करते ही चलो, शेयर करोगे तब तो और मजा आ जाएगा। आपको लगेगा कि सर को हम फी दे रहे हैं तो वो कैसे फी देंगे, तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो, अपने फ्रेंड्स के बीच में शेयर करो। अगला क्वेश्चन है ये।
किसी संख्या को दो गुना करने और परिणाम में 20 जोड़ने पर वही उत्तर मिलता है। क्या कर रहा है? संख्या को दो गुना करने, संख्या नहीं मालूम, मान लो संख्या क्या, संख्या मान लेते हैं x, और क्या कर रहा है, इसको दो गुना किया तो दो एक्स। संख्या को दो गुना करने, जैसे कहे वही काम करो। सबसे बेस्ट टेक्निक, बेस्ट तरीका यही होता है। ये हम लोग जो अगल बगल आजकल जो इंटरनेट वगैरह पे देख रहा है, इतना ट्रिक, वहाँ ट्रिक, यहाँ ट्रिक, कितना ट्रिक याद कर सकते हो। जीके कम है क्या याद करने के लिए? इंग्लिश याद करना है, जीके याद करना है, और maths में भी हर चैप्टर में एक एक सौ ट्रिक याद करते रहेंगे तो कैसे काम चलेगा? तो बेटर है कॉन्सेप्चुअल ट्रिक, कॉन्सेप्ट के साथ साथ जो ट्रिक होगा उस ट्रिक पर ध्यान देना। तो और मेरा पढ़ाने का ढंग वही होगा। तो संख्या अगर x है, करा संख्या को दो गुना करने पर दो एक्स और परिणाम में 20 जोड़ने पर 20 जोड़ दो, करा वही प्राप्त होता है। देखो वही उत्तर मिलता है, मतलब बराबर वही वही मतलब इक्वल। जो उस संख्या को, संख्या तो x है, आठ से गुना करने पर और चार हटाने पर मिलता है, हटाने पर घटाने पर एक ही बात हुआ। तो जो कह रहा है हम लोग वही काम किए, क्या दो से गुना किया और 20 जोड़ने पर वही प्राप्त होता है जो 8 से गुना करके 4 घटाने पर होता है। तो हम लोग क्या करेंगे, x वाला एक तरफ ले जाते हैं, तो आठ एक्स माइनस दो एक्स बराबर बीस जोड़ चार, यानी छः एक्स बराबर चौबीस। तो x बराबर कितना, चार, यानी संख्या क्या हो गया, चार। है ना आसान? लगा आसान तो लाइक कर दो, कमेंट मारो। अगला क्वेश्चन, ये नंबर ऑफ जीरो का क्वेश्चन है। नंबर ऑफ जीरो आपको वीडियो में मिल जाएगा, बेसिक कैलकुलेशन में और नंबर सिस्टम का जो आ, दो प्लेलिस्ट में होगा, वहाँ जा करके आप नंबर ऑफ जीरो निकाल करके देखिए। यहाँ तो हम लोग क्वेश्चंस पे देख रहे हैं कि जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है जो आने चाहिए उसको देख रहे हैं, और बीच-बीच में आपका काम क्या होगा, जिस टॉपिक में प्रॉब्लम होता है उसका वीडियो निकाल कर एक बार देख लेना। क्लियर है? तो एक तीन पाँच सात से लेकर निन्यानवे और एक सौ अट्ठाईस को एक साथ गुना किया जाता है तो उत्पाद के अंत में शून्य की संख्या क्या होगी। हम लोग क्या जानते हैं कि नंबर ऑफ जीरो कैसे निकलेगा, तो लास्ट से नंबर ऑफ जीरो ज्ञात करने के लिए दो तथा पाँच की कुल संख्या ज्ञात करते हैं। कुल संख्या ज्ञात करते हैं।
दोनों में जिसकी संख्या कम होगी लास्ट से उतने ही जीरो मिलेंगे, लास्ट से उतने ही जीरो मिलेंगे। क्या लिखा कि दो और पांच की कुल संख्या ज्ञात करोगे। दो कितना, जैसे एक से लेकर 128 तक को अगर हम मल्टीप्लाई कर रहे हैं, वन इंटू टू, टू नहीं है, थ्री है, फाइव है, सेवन है, सब ऑड नंबर है। कहाँ तक है? निन्यानवे तक। इवन एक है 128, इसको गुना करेंगे। हम लोग को क्या ढूंढना है, दो कितनी बार है, तो एक से लेकर यहाँ एक से लेकर निन्यानवे तक में, ये एक से लेकर निन्यानवे तक में एक बार भी दो नहीं है। ये सब तो विषम संख्याओं का गुणनफल है, तो दो नहीं है। अगर इतना ही क्वेश्चन रहता तो कह देते एक भी जीरो नहीं होगा, लेकिन उसी को बनाने के लिए यहाँ 128 जोड़ दिया है। 128 में कितना दो है, तो इसको प्राइम फैक्टोराइज कर लेंगे। 128 को प्राइम फैक्टोराइज करेंगे। प्राइम फैक्टोराइज कीजिए, दो से चौंसठ, दो से बत्तीस, दो से सोलह, दो से आठ, दो से चार, दो से दो, यानी एक दो तीन चार पाँच छः सात। दो कितना बार आया? सात बार। दो कितनी बार आ गया? सात बार। अब क्या ढूंढेंगे? पाँच। तो पाँच ढूंढो, एक बार पाँच मिला, आगे पंद्रह मिलेगा, पच्चीस मिलेगा, पैंतीस मिलेगा, पैंतालीस मिलेगा, पचपन मिलेगा, पैंसठ मिलेगा, पचहत्तर भी है, पचासी भी है, पंचानवे भी है। पाँच देखो बहुत ज़्यादा लग रहा है। नियम तो यही कह रहा है कि ज़्यादा को देखना भी नहीं है। पूरे क्लास में पचास लड़का हुआ, एक लड़की हो, हम कहें पेयर बनाना है, लड़का काउंट करेंगे तो बेवकूफ़ न बनेंगे। सीधा लड़की को एक को देखो, कहो कि सर एक पेयर। तीन लड़की है, चालीस लड़का है, तीन पेयर। किसको देखते हैं? कम को। लड़की भरी हुई है, लड़का दो है, कितना पेयर? दो। जवाब दो मेरे साथ साथ। लड़का चालीस और लड़की दो, कितना पेयर? दो पेयर। और लड़का है पांच, लड़की है पचास, कितना पेयर? पांच। हम लोग किसको देख रहे हैं? जिसकी संख्या कम है। तो पांच देखो कहाँ कहाँ है, एक दो, इसमें दो बार पांच है, दो दो चार, एक पाँच, एक छः, एक सात, एक आठ, फिर यहाँ दो बार है, दस ग्यारह बारह। पाँच कितनी बार आया? बारह बार। दो कितनी बार आया? सात बार। जब पेयर बनाएंगे तो सात ही पेयर बनेगा। या मैंने क्या लिखा कि जिसकी संख्या कम होगी लास्ट से उतना जीरो मिलेगा, तो कम किसकी संख्या है, तो दो की संख्या कम है, कितना है सात, तो सात जीरो। क्लियर सबों से बन गया होगा, तो आराम से इसको बनाइए। आगे बढ़ते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन है ये, क्या कर रहा है क्वेश्चन, तो दो धनात्मक संख्याओं के वर्गों का योग, धनात्मक संख्या के वर्गों का योग मतलब एक एक्स स्क्वायर और दूसरा वाई स्क्वायर, धनात्मक संख्या एक्स और वाई लिया के वर्ग पावर कर दिए का योग, लिखना सीखो, एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर, और ये कितना है सौ है, उनके वर्गों का, वर्गों पहले कर दे का अंतर ये दिया हुआ है कितना अट्ठाईस, तो संख्याओं का योग पहले ये देख ले, क्या Y square Y square cancel हो जाएगा, काट दो, तो दो बार एक्स स्क्वायर बराबर एक सौ अट्ठाईस, तो एक्स स्क्वायर क्या होगा चौंसठ होगा, एक्स बराबर क्या होगा आठ होगा। जब एक्स आठ हो गया तो एक्स का मान यहाँ रख दो, इसमें अगर हम x का मान रख दिए तो आठ का स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर बराबर सौ, और वाई स्क्वायर बराबर सौ में से आठ का स्क्वायर चौंसठ घटा दो छत्तीस, और जो इधर स्क्वायर है तो y हो जाएगा छः, x हो गया कितना आठ, y छः, दोनों का योग पूछ रहा है तो आठ और छः चौदह, आठ और छः चौदह, ऑप्शन सी। फिर से देखो वर्गों का योग, आप चाहते तो सीधा एक बार में एक्स स्क्वायर निकाल लेते, लेकिन अभी समझने के लिए मैंने पूरा लिख दिया है। एक्स स्क्वायर क्या होता एक सौ अट्ठाईस बटा दो चौंसठ, तो एक्स आ जाता आठ, देख के ही लग रहा है एक्स आठ तो वाई होता सिक्स। क्लियर है? थकना नहीं है, जॉब लेना है तो थकना नहीं है, आराम से बनाते चलिए। अगला क्वेश्चन आठ, किसी संख्या को सात से गुना करने पर गुणनफल में सभी अंक तीन आते हैं। मान लो संख्या क्या है एक्स, सात से गुना किया और ये गुणनफल का सभी अंक कितना अंक है वो नहीं मालूम, लेकिन कह रहा है ये तीन आते हैं, तो ऐसी सबसे छोटी संख्या कौन सी है? एक तो तरीका आप ऑप्शन से गुना करके देख लो, सात से किसको गुना करेंगे कि तीन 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 आएगा। दूसरा यहाँ पे सात गुना में है, इधर भाग में हो जाएगा, तो तीन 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 ऐसे लिख लो और इसको सात से भाग दे दो। सात चौका अट्ठाईस, कितना आया? पाँच तीन, सात सत्ते उनचास, कितना आया? चार तीन, सात छक बयालीस, कितना आया? एक, हर बार तीन आते जाएगा, सात एक सात, कितना आया? छः तीन, सात नवा तिरसठ आ गया, यानी four seven six one nine, four seven six one nine. तो इस ढंग से क्वेश्चन पूछता है कि गुना करने पर वो संख्या बताओ, मान लो संख्या एक्स सात से गुना कर रहा है, सात एक्स, तो गुना ये तीन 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 आ रहा है। समझते चलेंगे, क्वेश्चन पे टाइम दीजिए, हम लोग सेट नहीं बना रहे हैं, हम लोग गेस क्वेश्चन पढ़ रहे हैं, हम लोग स्पीड में दौड़ने का काम नहीं कर रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं कि समझ में आ जाए। जहाँ दिक्कत हो वीडियो को पॉज करके बार-बार देखना और समझना, उसके बाद भी दिक्कत हो मेरे से पूछना। 530 तक कितनी संख्या 15 से कटेगी? 15 से कटने वाला। अच्छा एक छोटा सा एग्जाम्पल लो, अगर क्वेश्चन कहता 15 तक कितनी संख्या 7 से कटेगी, तो 7 से भाग दे देते, सात दूना चौदह, शेषफल से मतलब नहीं है, दो संख्या। अगर कहता है यहाँ पे संख्या कौन कौन थे, एक सात और दूसरा चौदह, कहता अगर 50 तक कितनी संख्या 15 से कटेगी, तो 50 को 15 से भाग दे दो, पंद्रह तिया पैंतालीस, शेषफल जो बचा मतलब नहीं है, आंसर तीन होता। ऐसे ही 530 तक कितनी संख्या है जो 15 से कटेगी, तो 530 लिख लीजिए और इसको 15 से भाग दे दीजिए। 530 लिखकर 15 से भाग दे दीजिए, पंद्रह तिया पैंतालीस, आठ जीरो, पंद्रह पचे पचहत्तर, शेषफल से मतलब नहीं है, कितनी संख्या 35। अच्छा अगर आप लोगों को स्पीड ज़्यादा लग रहा हो तो ज़रूर बोलेंगे कि स्पीड कम करने के लिए, स्पीड कम लग रहा हो तो बोलना कि सर थोड़ा पढ़ाइए, ठीक है। आपका कमेंट मैं बहुत अच्छे से पढ़ता हूँ, इसलिए कमेंट ज़रूर करेंगे, शेयर ज़रूर करेंगे। 450 तक की कितनी संख्या एक साथ चार छः आठ से विभाज्य है? जब एक से ज़्यादा डिवाइजर हो, जब एक से ज़्यादा भाजक हो, भाजक हो तो उनके एलसीएम से भाग देते हैं।
चार छः आठ का एलसीएम क्या होगा? दो दूनी चार, दो तिहाई छः, दो चौका आठ, दो इकाई दो, तीन दो, यानी दो गुना दो गुना तीन गुना दो, दो दूना चार तिया बारह दूना चौबीस। अलग अलग चार से छः से आठ से भाग नहीं देंगे, इनके एलसीएम से भाग देंगे। एलसीएम कितना आया? चौबीस। तो चौबीस से हम किसको भाग देंगे? चार सौ पचास को। चौबीस दूना अड़तालीस नहीं लगेगा, एक बार में चौबीस, पाँच से चार एक दो जीरो, आठ बार में देखिए आठ चौका बत्तीस, आठ दूना सोलह तीन उन्नीस, यहाँ भी घटा है तो अट्ठारह आया, तो शेषफल से मतलब नहीं है, आंसर क्या होगा? अट्ठारह। तो ऐसे क्वेश्चंस बनाएंगे और मज़ा तब आएगा जब हम लोग लाइव क्लास में रहेंगे। तो कोशिश करते हैं अगले क्लास से हम लोग लाइव में आए, तब तक आप इतना को एक बार देखेंगे और पूरी तैयारी के साथ लाइव क्लास में आने की कोशिश करेंगे। Good night.